सब्सक्राइब कीजिए TechnicalSekhar चैनल को और इस नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को भी क्लिक कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं TechnicalSekhar और मैं आपके सामने हाजिर हूँ और एक नए वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये वीडियो है dd free dish के MPG four set top box को आप कैसे ट्यून करेंगे उसके बारे में। जी हाँ, MPG four set top box में बहुत सारे चैनल अगर आपके पास हो जाए, स्टोर हो जाए तो आ, बहुत ही दिक्कत होता है। मैं आपको दिखाता हूँ टीवी में। देखिए, मैं अभी टीवी के सामने हूँ और आ, दिखाने वाला हूँ आपको। देखिए, यहाँ पे मेरा जो चैनल है, एक से अगर मैं शुरू करूँ तो देखिए नंबर वन पे, ये देखिए नंबर वन से लेकर पूरा जो Channel List है उसमें पिक्चर नहीं है। बहुत सारे चैनल है लेकिन ये dd free dish के चैनल नहीं है, ऐसे ही लोड किया हुआ है मेरे सेट सेटअप बॉक्स में और इसीलिए ये सारे चैनल नहीं आता है। तो dd free dish के चैनल कहाँ से शुरू होता है आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए 350 से ये चैनल शुरू होता है। ये देखिए यहाँ से शुरू हो रहा है, यानी कि 328 से शुरू होता है। और देखिए पहले डिश टीवी का कुछ चैनल है और उसके बाद dd free dish के चैनल आ रहा है मेरा। ये देखिए लगभग तीन सौ, 350 के बाद देखिए नेशनल चल रहा है 361 पर, 62 पर, और 360 के बाद डी, दूर dd free dish के चैनल फिलहाल मेरे सेटअप बॉक्स से लोड किया हुआ है। तो मुझे चाहिए एक से ही, नंबर एक से ही dd free dish का चैनल मुझे लाना है। तो हम इसको कैसे करेंगे, तो मैं आपको अभी ये दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप ये सारे चैनल को डिलीट करके एक नंबर से ही dd free dish के चैनल आप देख सकते हैं। देखिए एम टी वी बीट्स है चार सौ पैंतालीस नंबर पे, चार सौ चौवालीस नंबर पे, देखिए चार सौ, देखिए स्टार उत्सव मूवीज चार सौ तैतीस, फोर हंड्रेड थर्टी थ्री नंबर पे। तो ये सारे चैनल जो है, ये सारे चैनल को मैं अभी एक नंबर से शुरू करूँगा। तो इसके लिए हमें मेनू में जाना पड़ेगा और पासवर्ड, ये सॉलिड का सेट टॉप बॉक्स है, A P G four set top box है, तो पासवर्ड मुझे फोर टाइम ज़ीरो देना होगा। और उसके बाद हम जाएंगे, देखिए सैटेलाइट सेटअप, और उसके बाद देखिए डिलीट ऑल चैनल, ये देखिए डिलीट ऑल चैनल, यहाँ पे हम जाएंगे और इसके बाद हम चैनल को डिलीट कर देंगे, सारा चैनल को डिलीट कर देंगे। और देखिए डाटाबेस एमपीटी यानी कि कोई भी चैनल अभी नहीं है। तो रेडियो चैनल में हम देखेंगे एक बार कि रेडियो चैनल भी नहीं है। तो अब अब हम क्या करेंगे, जो मेरा जो ये सेट टॉप बॉक्स है इसको हम ब्लाइंड स्कैन करेंगे ताकि सारा चैनल फिर से दोबारा आ जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सैटेलाइट लिस्ट पे हम जाएंगे और उसके बाद यहाँ से हम D D free dish G sat fifteen को सिलेक्ट करेंगे। तो देखिए, ये देखिए जी सैट फिफ्टीन थर्टी सिक्स नंबर पे ये सैटेलाइट है। और अभी हम ब्लू बटन प्रेस करेंगे रिमोट का, ये देखिए ब्लू बटन है, इस ब्लू बटन को प्रेस करेंगे तो स्कैन मोड में हम जाएंगे। ये देखिए, तो अभी देखिए नेटवर्क सर्च, इसको हम ऑफ ही रहने देंगे। चैनल टाइप इसको एफ टी ए करेंगे, ये बहुत ही ज़रूरी है, आप चैनल टाइप को हमेशा एफ टी ए मोड में रखना है। और टीवी रेडियो दोनों ही चैनल को हम ट्यून करेंगे। और उसके बाद ऑटो स्कैन जहाँ पे है उसको आप चेंज करके ब्लाइंड कर दीजिए। और पोलराइजेशन जो है यहाँ पे देखिए बोथ है, तो इसको आप बोथ ही रखने दीजिए, नेटवर्क सर्च ऑफ रहेगा। और ब्लाइंड स्कैन हम अभी क्या करेंगे, प्रेस एंटर टू स्टार्ट। तो देखिए रिमोट में तो एंटर का कोई स्विच नहीं है, लेकिन ओके बटन को प्रेस करेंगे। तो अभी मैं ओके बटन को प्रेस कर, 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 करने पर ही देखिए मेरा जो ब्लाइंड स्कैन अभी स्टार्ट हो चुका है और ब्लाइंड स्कैन हो रहा है, ये देखिए। तो फ्री मोड में मैंने ब्लाइंड स्कैन किया, स्टार्ट किया, यानी कि फ्री टू एयर जो चैनल है dd free dish का और डिश टीवी के कुछ चैनल भी हम फ्री टू एयर जो जितने सारे चैनल चल रहा है वो भी अब लोड होने वाले हैं। तो थोड़ा सा हमें वेट करना है।
देखिए ब्लाइंड स्कैन पूरा हो चुका है और अभी हम यस करेंगे, यानी कि ओके प्रेस करेंगे, रिमोट का ओके बटन प्रेस करेंगे। ओके बटन प्रेस करते ही ये चैनल जो है वो अभी स्टोर हो गया है। और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि जो चार साढ़े तीन सौ के बाद जो dd free dish के चैनल आ रहे थे और पहले एक नंबर से सब बेकार चैनल था जो जिस पे पिक्चर कोई नहीं था, तो उसको मैंने हटा दिया है। और अभी देखिए एक नंबर से ही जो चैनल है वो आना शुरू हो गया। देखिए एक नंबर से ये देखिए दो तीन और डी ये डिश टीवी का सारा चैनल है। देखिए डिश टीवी का चैनल है, ये सारा डिश टीवी का चैनल है। और उसके बाद इसको अगर हम क्लियर करें तो ये देखिए ये कस्टमर केयर भी डिश डिश टीवी का ही है। और उसके बाद यहाँ से शुरू होता है, ये देखिए यहाँ से शुरू होता है dd free dish के चैनल। ये सारे dd free dish के चैनल है। तो मैंने आपको दिखाया कि आप ब्लाइंड पूरा Channel List को डिलीट करके फ्रेश Channel List कैसे आप लाएंगे। एकदम एक से शुरू होता है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स अब तक आपने देखा कि किस तरह से MPG four set top box में सारे अनवांटेड चैनल को डिलीट करके नए fresh updated channel list load करते हैं। मैंने आपको ब्लाइंड स्कैन करके दिखाया और आपने देखा कि सारे चैनल को मैंने पहले डिलीट किया और उसके बाद मैं दोबारा अपडेटेड Channel List को लोड किया। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो के बारे में कोई भी सवाल आपके मन में हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में उस सवाल को लिख भेजिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप चैनल को नए देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको हर टेक्नोलॉजी, डीटीएच, इलेक्ट्रॉनिक्स और मनी अर्निंग के बहुत सारे वीडियो हमेशा मिलते रहेंगे। फिलहाल के लिए इस video में इतना ही।
मिलते हैं आपसे अगले video में कुछ और नए टॉपिक के साथ, कुछ और नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।